तो हम आपको एक चीज़ दिखाने जा रहे हैं यह चीज़ साइदी आप लोग भी यही बुलोग जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ आज वेलकम बैक माई निव ब्लॉग तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को अपने यहां का पूरा एरिया दिखाने बाला हूं क्या है भाझ के आप लोग बने रहारॊ ना वेरे बुलॉग में जो की समी लोगों के पास जितनी गेती महीं अर मेरे यहां देखीए दोस्तों सारी जमीन जितनी भी पड़ी हुई है वहां पर सब उची नीची जमीन है और वहां पर सब जाकर और गास कुरा खड़ा हुआ है देखिए बहुत सारी बस्ती में यही देखिए सब जगा यही चीज है वाइस बने दना मेरे ब्लॉग में है तो आप लोगों को पूरा चीज में दिखाने वाला है यानि जय से गैःवालि बाता बोलते हैं पहोबाद में तरसी यहांपर भी है कि की दोस्तों किस तरीके की जगाएहे हैं यह देखिए यह देखिए बीच में तो सारा फिल्ड पड़ा है और यहां देखिए कि उच्छी चट्टा आने हैं यह देखिए कि उच्छी चट्टा आने हैं और जो आप लोगों को बहुत जंडे देख रहे हैं सायद नहीं दिख रहे होंगा भी क्योंकि उस तरब से सूरज पढ़ रहे इस तरब कि आप लोगों पीचे का भी देखी रहा होगा यह देखिए अब हम आच्छी चट्टान पर पानी कितंसी है यहां पर अब यह देखिए तरस नहीं चल रहे हैं यह पाली के ज़ए हैं यह जो तो इसके लिए पाफ पूरा एडिया बताने वाला है यह दो कुरा प पर खड़े हुए है और यहां से पूरा बबूर दिख रहा है और उस तरफ जो आपको जंडा और बंदिर देख रहा होगा वहाँ पर हमारा मारा मकान है और वहां शुटा से एक मंदिर है स्कूल के पास में ही तो दोस्तों वहां पर आपको चलते हम दिखाएंगे अब ही आपको यहां पर पूरा बीव दिखाने आया है तो दोस्तों देखिए आगे भी चलते हैं वहां पर थोड़ा ऐसा ऐसा है कि सूरह उस तरफ से निकले हुए है तो वहां पर दिखनी राया आप लोगों को इस जमीन की यहां चट्टान पर भी चलते हैं अब को मैं भी आपके साथ ही हूं सो दोस्तों आप दोग बने रहना मैं आपको यहां से हर चीजी एक दिखाने गाला हूं और यहां पर खेती तो दोस्तों नामात्र के लिए उठी है बाकिया कोई जमीर ऐसी नहीं है यहां तो पानी अच्छे से लगा सको यह इस गाउं का नाम है दोस्तों सुगाइस यह स्लठे पर बता रहेते सबसे उंचा एक जेवी चट्टान है और यहां से अगर पूरा भी दिखाया आप लोगों को दोस्तों देखिए और चलते आगे और नीचे का भी दिखाने की कोसिस करेंगे दोस्तों यहां पर देखिए कुछ लठे तो काफी उचे हैं और कुछ लठे बिल्कुल नीचे हैं ऐसा लगता कि जमीन पर रखे हुए हैं तार दूर से अगर देखा जाए तो दोस्तों ऐसा नहीं है पर लट्टे प्रते जगा लगे हुए हैं तो आपको एक चीज दिखाने जा रहे हैं यह चीज साइदी आप लोग भी यही बोलोगी जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं यह जो जमीन देख रही आप लोगों को नीचे यह ऐसा लगता है जैसे कि यहां पर कोई गंगा बैती हो पहले पर मेरी सुट्मा आज तक तो ऐसा नहीं हुआ है दोस्तों जब से मैं हूं यहां पर और गाश देखिए यहां पर थोड़ी अब खेती भी दिखिए मेरे को जो यहां पर थोड़ी जमीन वैसी है एक्दम सीधी तो वाह पर थोड़ी जमीन भी है यह यह सिर्फ जमीन इतनी ही दिखी है मेरे को अभी तक यहां तक और तो सब जगा मूज खड़ी है कई जहांकर खड़ी है कई कुछ भी खड़ा है यहां देखिए एक कूप लगा हुआ है वो भी करब का है यह दोस्तों दिख रही आगे आपको चट्टान है यह सब ही जगाह ऐसी चट्टान है और सबसे आगे कि लोगे तो यहां पभूर और भी तेखने को मिलें आप दोगों को अब जिलते हैं घर की और आपको अगर नेक्ट में पिखाना चाहूंगा तो मैं तन को आपको यह म आज में आप लोगों को यह पिखाने के आया था और ऐसे भी ब्लॉग बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा तो चलते आप गर की तरफ और आप लोगों को रास्ता दिखाईगा है दोस्तों जैसे कि मतला नदिया भी बैठी है ना वो रिजन रास्ता है पैदल वालों अब वहां से थोड़ा सा दूरर हे है तो दोस्तों और चलते आगे हो और हम जिखाने अपना गार फूरबी तो देखिए यहां पर मेरे कांव कि कुछ लोग आते हैं और यहां से फिज्ञा जो बोलते है ना चीका जूमाटी हुटती है उसे देखिं कहां से यहां से सब नि यह देखी दोस्तों मेरा भाई देखि कितना अंदर पर चला जाए देखिए लोग माई काड यार यह बात गलप छीज है दोस्तों चलिया गर की तरफ यह हमारी मैन लोकेशन इसके दोवारा हम गएते इस बेट यह देखिए यहां पर कई जगातों मतलब पानी चलता है और इ यह देखिए मेल लोकेशन है यह मैं रिजन में बता रहा हूं कोई बंबा नहीं है आप लोगों को आगे ते खांगा सड़क भी है और इसमें आजमी लोग चलते ही है यह यह जलने का रास्ता है दोस्तों है कि ए गाइस देखिए तो यह आए हमारे काओं का लोकेशन फुर कि ए गाइस तो दोस्तों देखिए घर पर आ चुके हैं तो आज कर वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए वाए वाए